हेलो फ्रेंड, आज का हमारा टॉपिक है any degree miter cut beam and channel. Beam और channel को किसी भी डिग्री में कैसे काटा जाता है। हेलो फ्रेंड, सबसे पहले हम एक बीम लेंगे और इसके ऊपर हम 90 डिग्री का मीटर कट करेंगे। मीटर कट करने का फार्मूला है tan degree divide two multiply O D. Tan, जैसा कि हम 90 डिग्री का मीटर कट करने लगे हैं, डिग्री की जगह पे हम 90 लिखेंगे, डिवाइड टू मल्टीप्लाई ओ डी। जैसा कि ओ डी हमारे पास 100 है, 90 को डिवाइड टू किया तो हमारे पास आया 45। Tan 45 multiply 100, tan 45 value होती है 1 मल्टीप्लाई 100, 100 को 1 से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास 100 ही आया। तो इस तरह हमारा ये मीटर कट 100 एम एम निकल आया। सबसे पहले जिस जगह पर डिग्री पे हम मीटर कट करना है वहाँ पे एक लाइन लगाएंगे और मीटर टेप की मदद से इस लाइन से हम 100 पर एक निशान लगाएंगे और अपनी एक बीम पर लाइन खींचेंगे और इसी तरह सेम दूसरी सिमत मीटर टेप की मदद से हम 100 पर निशान लगाएंगे और एक लाइन खींचेंगे। और जिस जगह हमने मार्किंग का निशान लगाया है इसको हम ग्राइंडर की मदद से कटिंग करेंगे और ग्राइंडर से कटिंग करने के बाद बीम के दोनों हिस्से हमारे पास इस तरह आ जाएंगे। और जब इन दोनों हिस्सों को आपस में मिलाया जाएगा तो ये एक 90 की शक्ल तैयार कर लेंगे। इस तरह हमारा 90 डिग्री का मीटर कट कट गया। आप इस फार्मूले की मदद से किसी भी डिग्री का मीटर कट निकाल सकते हैं, जैसा कि अब हमने 90 डिग्री का मीटर कट निकाला है। अब हम आपको 45 डिग्री का मीटर कट निकाल कर दिखाते हैं। सेम इसी तरह ही हमने एक बीम लेना है और 45 डिग्री का मीटर कट निकालना है, जैसा कि tan degree divide two multiply O D. O D हमारे पास इस वक्त 100 है। टेन अब डिग्री की जगह हम 45 लिखेंगे क्योंकि 45 का मीटर कट निकालने लगे हैं। Tan 45 divide two multiply O D, 45 को डिवाइड टू के साथ किया तो हमारे पास है 22.5। Tan 22.5 मल्टीप्लाई ओ डी हमारे पास 100 है, मल्टीप्लाई 100। Tan 22.5 इक्वल होता है 0.4142 के, मल्टीप्लाई 100। जब 0.412 को मल्टीप्लाई 100 के साथ किया तो हमारे पास 41.42 आ गया। ये हमारा 45 डिग्री का मीटर कट आ गया।
सेम उसी तरह जहां हमने 45 डिग्री का मीटर कट निकालना है, एक लाइन लगाएंगे। लाइन लगाने के बाद मीटर टेप की मदद से लाइन से हम 41.42 पे एक निशान लगाएंगे और हम लाइन खींचेंगे। सेम दूसरी तरफ हम मीटर टेप की मदद से 41.42 पे निशान लगाएंगे और एक लाइन खींचेंगे। और बीम पर जिस जगह पर मार्किंग हुई है, ग्राइंडर की मदद से हम इसका कटिंग करेंगे। ग्राइंडर से कटिंग करने के बाद बीम के दोनों पार्ट्स हमारे पास इस तरह आ जाएंगे। जब इन दोनों पार्ट्स को आपस में मिलाया जाएगा तो ये एक 45 डिग्री निकल आएगा। इस तरह हम अपना 45 degree Miter Cutt निकाल लिया है। इस फार्मूले की मदद से आप किसी भी डिग्री में अपने बीम या चैनल को कट कर सकते हैं।